Welcome to साथियों, PRATAP CLASSES के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। तो आज है 2 March 2022 और 2 March 2022 के जितने भी इंडिया और वर्ल्ड के जो Current affairs के क्वेश्चन बनते हैं तो आज उनका डिस्कशन करेंगे। पूरा वीडियो ध्यान से देखना और लास्ट में आपसे क्वेश्चन पूछूंगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा। तो सभी विद्यार्थियों को गुड मॉर्निंग, राधे कृष्णा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारे इस चैनल को subscribe कर लें और इसके पास लगे Bell icon का घंटा दबा लें ताकि हम जैसे ही वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। और वीडियो लाइक शेयर कर देना और पीडीएफ आपको इसकी टेलीग्राम पर PRATAP CLASSES सर्च करके वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी टेलीग्राम का लिंक है, वहां जाकर भी आप डाउनलोड कर सकते हो। तो हमारे टेलीग्राम को आप ज़रूर ज्वाइन कीजिए। डेली शाम नौ बजे आपको क्विज मिलती है और क्विज मिलने के बाद आपको इसकी पीडीएफ है उपलब्ध होती है। तो आइए हम बात करते हैं आज पहले क्वेश्चन की। हाल ही में पहली भारतीय पूजा जातियान ने पैरा तीरंदाजी तीरंदाजी विश्व चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? तो अभी पहली भारतीय है पूजा जातियान ने पैरा तीरंदाजी विश्व चैंपियनशिप में पदक जीता है। कौन सा? रजत पदक। कौन सा जीता है? रजत पदक इसने जीता है। मुख्य तथ्य देखो, पैरा आर्चर पूजा जातियान ने इतिहास रच दिया है क्योंकि वह दुबई संयुक्त अरब अमीरात में पैरा वर्ल्ड चैंपियन के एक व्यक्तिगत वर्ग में रजत पदक जीतने वाली पहली भारतीय बन चुकी है। और पैरा तीरंदाजी विश्व चैंपियनशिप में भारत ने पहली बार दो रजत पदक जीते हैं। तो पहली बार दो रजत पदक जीते हैं पैरा तीरंदाजी विश्व चैंपियनशिप में। और अभी संयुक्त अरब अमीरात में ये खेला गया और इसमें अभी भारतीय है जो कौन है, पूजा जातियान ने क्या है इसमें रजत पदक जीता है। अगला क्वेश्चन देखो, हाल में किस देश ने दुनिया के पहले पौधे से प्राप्त कोविड नाइन्टीन वैक्सीन को मंजूरी दी है? किस देश ने दुनिया के पहले पौधे से प्राप्त कोविड नाइन्टीन वैक्सीन को मंजूरी दी है? तो इसका आंसर हो जाएगा कनाडा। क्या हो जाएगा? कनाडा इसका आंसर हो जाएगा। कनाडा ने क्या है दुनिया के पहले पौधे से प्राप्त कोविड नाइन्टीन वैक्सीन को मंजूरी दे दी है। मुख्य तथ्य देखो, कनाडा दुनिया का पहला देश बन चुका है जिसने प्लांट आधारित कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के उपयोग को अधिकृत किया है। और इसका नाम क्या है? मेडिकेगो इंक। इसका नाम क्या है? मेडिकेगो इंक है। तो इसकी दो खुराक वाली वैक्सीन है, ये 18 वर्ष से लेकर चौंसठ वर्ष की आयु के वयस्कों को दी जा सकती है। तो अभी इसकी खोज की है कनाडा देश ने और इसकी दो खुराक वाली वैक्सीन है जो किसके 18 वर्ष से लेकर चौंसठ वर्ष की आयु के वयस्कों के लिए दी जाएगी। अब बात है कनाडा की, तो कनाडा की राजधानी है ओटावा। क्या है? ओटावा। और कनाडा मुद्रा क्या है कनाडा की? Canadian dollar. क्या है? Canadian dollar. और कनाडा के वर्तमान में प्रधानमंत्री कौन है? तो है जस्टिन ट्रूडो। कौन है? जस्टिन ट्रूडो प्रधानमंत्री हैं कनाडा के वर्तमान में।
अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में सत्ताईसवें थल सेना अध्यक्ष कौन बन चुके हैं? तो बड़ा ही शानदार क्वेश्चन है कि हाल ही में सत्ताईसवें थल सेना अध्यक्ष कौन बन चुके हैं? तो वो बन चुके हैं मनोज मुकुंद नरवणे, यानी कि एम एम नरवणे। कौन बन चुके हैं? एम एम नरवणे, मनोज मुकुंद नरवणे सत्ताईसवें थल सेना अध्यक्ष बन चुके हैं। मुख्य तथ्य देखो, अप्रैल 2022 में जनरल मनोज मुकुंद नरवणे भारतीय थल सेना के सत्ताईसवें प्रमुख के ये पद पद से सेवानिवृत्त होंगे। जनरल एम एम नरवणे अपने पीछे एक मजबूत विरासत छोड़ जाएंगे जो समय के साथ ही स्पष्ट होगी और अभी ये सत्ताईसवें प्रमुख पद से सेवानिवृत्त हो चुके हैं। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में दूसरा LPG cup ice hockey championship 2022 किसने जीती है? तो दूसरा L LG cup ice hockey championship 2022 जीती है लद्दाख ने। किसने जीती है? लद्दाख ने। अब मुख्य तथ्य देखो, पंद्रहवीं CEC cup men's ice hockey championship 2022 का फाइनल आइस हॉकी रिंक में I D I T B B P और लद्दाख स्काउट्स की टीम के बीच खेला जाएगा। इन दोनों के बीच में टीम हुआ था, एक तो लद्दाख, एक थी I T B P, इन दोनों के बीच में हुआ और इसका फाइनल जीत लिया है लद्दाख स्काउट्स ने और ये पंद्रहवां सी ई कप मेंस हुआ था। कहाँ पर हुआ ये? जो लेह में एनडीएस स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में खेला गया। कहाँ पे खेला गया? लेह में एनडीएस स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में खेला गया। लद्दाख स्काउट्स में अंत में जीत हासिल की और उन्होंने पंद्रहवीं CSC cup men's ice hockey championship 2022 को जीत लिया है। तो अभी ये खिताब लद्दाख स्काउट्स ने जीता है। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में किस देश ने दुनिया के सबसे बड़े विमान मरिया को तबाह किया है? आपको पता है कि रूस और यूक्रेन के बीच अभी पाँच छः दिन हो गए बड़ा ही युद्ध चल रहा है इन दोनों देशों के बीच में। तो दुनिया के सबसे बड़ा विमान कौन था? मरिया। तो इसको तबाह कर दिया है रूस देश ने। किसने कर दिया है? रूस देश ने इसको तबाह कर दिया है। मुख्य तथ्य देखो, यूक्रेन पर रूसी आक्रमण, रूस ने यूक्रेन के एंटोनोव 225 कार्गो विमान नामक दुनिया के सबसे बड़े विमान को नष्ट कर दिया है। अब इसका नाम क्या है? एंटोनोव 225 कार्गो विमान नामक दुनिया का इस विमान को नष्ट कर दिया और विमान कीव कीव के बाहर नष्ट कर दिया गया। ये कीव एक शहर है, इसमें इस शहर के बाहर इसको नष्ट कर दिया गया। ए एन दो सौ पच्चीस विमान होस्टोमेल हवाई अड्डे पर स्थित था। कहाँ पर था ये? होस्टोमेल हवाई अड्डे पर स्थित था। जब रूस ने 24 फरवरी 2022 को यूक्रेनी हवाई अड्डे पर हमला किया तब इसे 27 फरवरी को नष्ट कर दिया गया। अब हमला कब किया? 24 फरवरी को, और 27 फरवरी को इस विमान को नष्ट कर दिया। इसका नाम क्या है?
विमान है एंटोनोव 225 कार्गो विमान इसका नाम है और इस विमान को नष्ट कर दिया गया है। ये रूस और यूक्रेन के जितने भी क्वेश्चन बन रहे हैं इनको अच्छी तरह से पढ़ लेना, आने वाला एग्जाम यहाँ से क्वेश्चन जरूर पूछेगा। अगला क्वेश्चन देखो, हाल में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति यानी कि आईओसी ने किस देश के राष्ट्रपति से शीर्ष ओलंपिक सम्मान वापस लिया है? तो ये लिया है रूस के राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन। अभी अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने क्या है कि इस इन्होंने इनसे क्या है शीर्ष ओलंपिक सम्मान क्या है वापस ले लिया है इस युद्ध के कारण। ये दोनों ही क्वेश्चन पढ़ लेना अच्छी तरह से। मुख्य तथ्य देखो, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने यूक्रेन पर आक्रमण के जवाब में रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन से ओलंपिक ऑर्डर पुरस्कार छीन लिया है। तो ये पहले ऑर्डर दे दिया था किसको, रूस को। तो अभी अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने क्या है इस ऑर्डर को पुरस्कार से पुरस्कार ये छीन लिया है रूस के राष्ट्रपति से। अब बात है अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की, तो, तो इसका मुख्यालय है लुसाने स्विट्जरलैंड और इस समिति का अध्यक्ष कौन है, थॉमस बाच। और इस समिति की स्थापना कब हुई, तेईस जून अठारह सौ चौरानवे को। कब हुई, तेईस जून अठारह सौ चौरानवे को इसकी स्थापना हुई। इसका मुख्यालय है लुसाने स्विट्जरलैंड। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में जन औषधि दिवस सप्ताह कब से कब तक मनाया जाएगा? तो अभी जन औषधि दिवस है सप्ताह है वो मनाया जाएगा एक मार्च से लेकर सात मार्च तक। कब से लेकर, एक मार्च से लेकर सात मार्च तक जन औषधि दिवस सप्ताह मनाया जाएगा। मुख्य तथ्य देखो, रसायन और उर्वरक मंत्रालय एक मार्च से सात मार्च 2022 तक जन औषधि दिवस का आयोजन करेगा और सात मार्च 2022 को चौथा जन औषधि दिवस है मनाया जाएगा। कब मनाया जाएगा, सात मार्च को क्या है चौथा जन औषधि दिवस मनाया जाएगा और अभी एक मार्च से लेकर सात मार्च तक इसका आयोजन होगा। प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि परियोजना नवंबर 2008 में भारत सरकार के रसायन और उर्वरक मंत्रालय द्वारा शुरू की गई थी। कब है, नवंबर 2018 में इसकी शुरुआत हुई थी। किसकी, जन औषधि परियोजना की। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में किस कैबिनेट ने भारत के पहले ई वेस्ट इको पार्क को मंजूरी दी है? यानी कि किस कैबिनेट ने भारत के पहले ई वेस्ट इको पार्क को मंजूरी दी है? तो वो दी है दिल्ली कैबिनेट ने। किसने दी है? दिल्ली कैबिनेट के द्वारा भारत के पहले ई वेस्ट इको पार्क को मंजूरी दी गई है। मुख्य तथ्य देखो, दिल्ली कैबिनेट कैबिनेट ने भारत का अपनी तरह का पहला इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट इको पार्क स्थापित करने को मंजूरी दे दी है। इसने पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए दिल्ली फिल्म नीति 2022 तैयार करने पर सहमति भी व्यक्त की है। तो इस पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए क्या है, दिल्ली फिल्म नीति 2022 को इस सहमति को व्यक्त किया है। दिल्ली में 20 एकड़ ज़मीन पर electronic waste eco friendly park बनाया जाना है। तो ये 20 एकड़ ज़मीन पर ये जो है electronic waste eco friendly park बनाया जाएगा और अभी दिल्ली कैबिनेट ने इसको स्थापित करने को मंजूरी दे दी है।
अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में शून्य में भेदभाव दिवस कब मनाया गया है? तो शून्य भेदभाव दिवस मनाया गया है एक मार्च को। कब मनाया गया है? यानी कि कल एक मार्च था और शून्य भेदभाव दिवस है मनाया गया है। मुख्य तथ्य देखो, शून्य भेदभाव दिवस हर साल एक मार्च को मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है? शून्य भेदभाव दिवस हर साल एक मार्च को मनाया जाता है। शून्य भेदभाव दिवस पहली बार एक मार्च 2014 को मनाया गया था और यूएनएडीएस के दिसंबर 2013 में विश्व एड्स दिवस पर अपना शून्य भेदभाव दिवस अभियान है शुरू किया था। कब है? दिसंबर 2013 में विश्व एड्स दिवस पर अपना शून्य भेदभाव अभियान शुरू किया और पहली बार एक मार्च 2014 को ये पहली बार ये मनाया गया था। और जिस विद्यार्थी ने अब तक ये पीडीएफ नहीं खरीदी है तो तुरंत पूर्व पूरे फरवरी मंथ की पीडीएफ है, पूरे तथ्य के साथ 200 क्वेश्चन प्लस मुख्य सहित तथ्य सहित प्रश्न है। तो ये मेरा नंबर है, इस नंबर पे आप पेटीएम, गूगल पे, पेटीएम की सुविधा है। ओनली आपको दस रुपये पे करने हैं। कितने? दस रुपये के पे करने हैं। तो तुरंत आपको व्हाट्सएप के माध्यम से, यही मेरा व्हाट्सएप नंबर है, इसके माध्यम से आप है फरवरी की जो पीडीएफ है तुरंत खरीद सकते हो। तो आने वाला एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। सभी खेल पुरस्कार योजनाएं सारे इसमें मैंने डाटा उपलब्ध करवाया है। ओनली आपको दस रुपये पे करने हैं, दस रुपये का मिल जाएगा। अगला पिछले वीडियो का क्वेश्चन देखो, हाल ही में मीराबाई चानू ने सिंगापुर वेट लिफ्टिंग इंटरनेशनल में कौन सा पदक जीता है? तो मीराबाई चानू ने सिंगापुर वेट लिफ्टिंग इंटरनेशनल में पदक जीता है, स्वर्ण पदक। कौन सा जीता है? स्वर्ण पदक जीता है। बड़े ही शानदार जवाब दिए थे सभी विद्यार्थियों को हार्दिक शुभकामनाएं। अब देखो आगे क्वेश्चन फॉर यू कल के लिए। हाल ही में भारत सरकार ने यूक्रेन से नागरिकों को निकालने के लिए कौन सा मिशन शुरू किया है? इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है कि वंदे मातरम, ऑपरेशन गंगा, आयुष्मान भारत और ऑपरेशन देवी शक्ति, इन इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। अब देखो हमारी येस्टरडे डोज क्या थी। श्रीलंका पर विजय प्राप्त करने वाला चोल वंश का सबसे प्रतापी राजा कौन था? तो ध्यान रखना, श्रीलंका पर विजय प्राप्त करने वाला चोल वंश का सबसे प्रतापी राजा था राजेंद्र प्रथम। कौन था? राजेंद्र प्रथम। चालुक्य वंश का सर्वाधिक प्रसिद्ध शासक था पुलिकेशन द्वितीय। कौन था? पुलिकेशन द्वितीय है चालुक्य वंश का सर्वाधिक प्रसिद्ध शासक। चोल राजाओं की राजधानी कौन सी थी? तो ध्यान रखना तंजोर। कौन सी थी? तंजोर चोल राजाओं की राजधानी थी। विरूपाक्ष मंदिर का निर्माण करवाया था चालुक्यों ने। किसने करवाया? चालुक्यों ने विरूपाक्ष मंदिर का निर्माण करवाया। और राष्ट्रकूटों को किसके द्वारा उखाड़ फेंका गया? तो तैलप द्वितीय ने। किसके द्वारा? तैलप द्वितीय के द्वारा क्या है, राष्ट्रकूटों को इनके द्वारा उखाड़ फेंका गया था। तो पांचों ही क्वेश्चन बड़े शानदार थे, सभी विद्यार्थियों ने बड़े शानदार जवाब दिए। तो भूपेंद्र मीणा जी, मुकेश कुमार जी ने बड़े शानदार तथ्य के साथ बड़े शानदार जवाब दिए हैं। इन सभी विद्यार्थियों को हार्दिक शुभकामनाएं। अब देखो हमारी नेक्स्ट डोज क्या है।
दिल्ली के किस सुल्तान को इतिहासकारों ने विरोधों का मिश्रण बताया है? कि विरोधों का मिश्रण बताया है। लोधी वंश का अंतिम शासक कौन था? महमूद गजनवी का भारत में अंतिम आक्रमण किसके विरुद्ध हुआ? भारत में गुलाम वंश का संस्थापक कौन था? और भारत में मुस्लिम राज्य का संस्थापक किसे माना जाता है? इन पांचों के जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है कि भारत में मुस्लिम राज्य का संस्थापक किसे माना जाता है। इन पांचों के जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। तो लगातार पांच क्वेश्चन डेली मैं आपको देता हूं, तो साथ साथ इन पांच क्वेश्चनों के आप जवाब कमेंट बॉक्स में देना है। तो लगातार चैनल के साथ बने रहिए। और कल शाम आठ बजे आपको मिल चुका था पूरे फरवरी मंथ का निचोड़ पूरे तथ्य के साथ, देख लेना पूरा वीडियो कल आपको मैंने आठ बजे उपलब्ध करवा दिया। पूरा रिवीजन, ताबड़तोड़ रिवीजन, टोटल 135 क्वेश्चन है। और पीडीएफ आपको इसकी इस पे नंबर पे आप पेटीएम, ये मेरा नंबर है तो इस पे आप दस रुपये की पीडीएफ खरीद सकते हो व्हाट्सएप के माध्यम से। तो वीडियो को जाते जाते आप लाइक शेयर कर देना। अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारे इस चैनल को subscribe कर लें और इसके पास लगे Bell icon का घंटा दबा लें ताकि हम जैसे ही वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो धन्यवाद दोस्तों, Jai Hind Jai Bharat, राधे कृष्णा।